अब देख सकते हो गेल का चार्ट अगें यह टॉप गेनर में काफी अच्छा सा ट्रेंडी चल रहा है कल से जैसे हमने डिसकस किया कप एन्डल पैटन वगरा यह काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और भी यह जो रजिस्टंस है उसके उपर सस्टेंड कर रहा है यहां से यह इसका रेंज बना हुआ है जब तक यह ब्रेक नहीं करेगा तब तक मैं मुवमेंट एक्सपेक नहीं कर रहा है इसको आप देख सकते हो सुबस इसके अंदर ही ट्रेड कर रहा है इदर यह लेवल या फिर यह लेवल ब्रेक करता है तो हम इसके अंदर ट्रेड ले सकते हैं अभी तक हमने कोई ट्रेड लिया नहीं यहां पर आप देख सकते हो स्टॉक इंट्राडे के लिए और भी कई स्टॉक्स थे बट मार्केट काफी आज चौपी लग रहा है आप देख सकते हो टेलिग्राम के उपर भी मैंने व्यू शेर किया हुआ है मार्केट आज रेंज में लग रहा है अगर आप जॉइन नहीं हो इसके उपर तो हो सकते हो यहाँ पर मैंने जैसे बोला है बैंक निफ्टी के अंदर लोर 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 हाइज इसके अंदर लग रहा है फिप्टी मिनिट का चार्ट है यह आप देख सकते हैं कॉंटिनिवसली फॉल कर रहा है अभी जाके अगर आप देखोगे तो यह इसका रिसेंट हाय है 36,700 के नियर बै और नीचे के साइड पर देखोगे आप तो फ्रेश इसने लो लगा है 36,120 का है ठीक है यह रेंज के अंदर जब तक है मैं एक्सपेक कर रहा हूँ कि साइडवेज जी रहेगा यह रेंज अगर ब्रेक करता है आइदर साइड और सस्टेन करता है थोड़ी देर के लिए पाच एक मिनिट के लिए तो हम डिरेक्शनल जा सकते है आइदर शॉर्ट साइड और या फिर बाई साइड ठीक है यह सब शॉर्ट पोजिशन से सो अलमोस्ट एट थाउजन का प्रॉफिट इसके अंदर चल रहा है आज है फ्राइडे दोस्तो तो फ्राइडे के वज़े से डिके जो है वो कम होता है काफी बट कंसिडरिंग फ्राइडे आज अभी काफी अचा सा यहाँ पे डिके मिलता हुआ दिक रहा है तो अगर कोई भी रेंज ब्रेक होता है तो मैं यहाँ पे एक्जिट करनी का ही ट्राइ करूंगा या फिर अगर डिरेक्शनल कोई मूव आता है तो डिरेक्शनल बेस जाए है तो इस अगर डिरेक्शनल कोई करेंगे तो हम डिरेक्शनल जाने की कोशिश करेंगे तो अभी तक देखते अभी तो यह नीचे आने का ट्राइ कर रहा है यहाँ पे पर हाल्ट किया था वर मुमेंटम वापस से सेलिंग का दिक रहा है तो यह लेवल तक हम दोस्तों या profit होता है जो भी है अभी तो bank nifty के अंदर काफ़ी अच्छा डिके हुआ है गेल के अंदर भी अगर देखोगे तो intraday trade मैंने नहीं लिया है यह जो है rejection बता रहा है हासे 150 का एक काफ़ी अच्छा level है दोस्तो 150 अगर cross करता है तो काफ़ी momentum आ सकता है सो देखते है यह भी आप देखोगे तो काफ़ी sideways हो चुका है जो हमने candle discuss किये थे उसके अंदर ही trade कर रहा है सो yes as of now अपना यह plan है plan के साब से hold करते है और देखते हैं दोस्तों मैं आपको update करता हूँ friends time हो रहा है 1.33 in the afternoon आप देख सकते हो जैसे हमने यह levels discuss किये थे सुबह striddle हमने लिया है short striddle अभी market जो है fall कर रहा है सो देखते है यह level तो इसने break किया है बट अभी कैसा react करता है यहाँ पर यहाँ से bounce आता है या फिर nature close देता है सो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो positions है के अंदर कुछ अभी तक hamper नहीं हुआ है 8000 के रहा हूं profit चल रहा है अपना decent market इतना fall करने के बाद भी almost अपने strike price से 200 points down है so wait करते हैं अगर chance मिलता है तो हमके short करेंगे market को so wait कर रहा हूं मैं यहाँ पर reaction कैसे देता है closing काफी important है दोस्तों कभी कभी क्या होता है हापे falls breakout देता है मतलब नीचे जाएगा तुरंत weak बनता है तो वहाँ से जो यह trap हो जाते है so इसलिए मैं closing का हमेशा wait करता हूं so update करता हूं मैं आपको अभी तक gel भी अगर देखोगे तो यह जो range हमने discuss किया था इसके उपर buy करते है so यह भी range के अंदर था बट अभी market fall कर रहा है तो इसने भी reaction दिया है ऐसे नीचे जा रहा है so wait करेंगे हम मैं update करता हूं आपको so friends finally हापे देख सकते हो bank nifty ने नीचे close दिया है so short side के लिए मैंने अभी activate कर दिया है short sale कर दिया है food को जो है हमने sell position पे था तो उसको buy कर लिया है अभी अपना position ऐसे दिख रहा है so अगर और भी नीचे जाता है तो हमें profit हो सकता है bank nifty के अंदर bank nifty को हमने short किया है nifty अभी तक मुझे दिखा नहीं है इसलिए nifty के अंदर कुछ change ने किया है जैसे level break करता है तो हम इसको भी short कर देंगे so अभी देख सकते हो bank nifty अचा सा fall कर रहा है मैं expect कर रहा हूँ कि अभी ये continue करेगा उसका fall जो है so stop loss भी हम aggressively trail करेंगे अभी stop loss अपना दोस्तो ये level के पास आएगा इसका आप देखोगे तो ये swing high जो है इसका यहाँ से जो sell off आया था ये level के पास initial stop loss अपना रखेंगे जब तक कि ये continue रहेगा ये trend line के पास आके वापस से fall कर सकता है ऐसा मेरे expectation है देखते अभी कैसा perform करता है तो अभी जो है अपना profit चल रहा है 7000 के around अभी ये fluctuate जादा होगा क्योंकि हम अभी correct short position में गए 8000-9000 के रहा हूँ profit चल रहा है मैं आपको update करता हूँ So friends finally आप देख सकते हो nifty भी continue fall कर रहा है bank nifty भी fall कर रहा है काफी अच्छा moment इसके अंदर हम जो है total अभी short position के अंदर है आप देख सकते हो put जो है हमने buy किया है और call short है synthetic future in short आप देख सकते हो 23000 के around profit चल रहा है ये होता है दोस्तो decision जो है time पे लेना आना चाहिए initial अपना stop loss ये था अभी देखेंगे हम moment अगर continue करता है तो trail करेंगे सो अभी तो ये continue fall कर रहा है अच्छी बात है अपने लिए nifty भी है अच्छा सा fall कर रहा है overall अपना 21000 के around profit चल रहा है दोस्तो ये अगर कम भी होता है loss भी होता है तो मुझे कोई उसके अंदर ये नहीं होता है आप बोलोगे 22000 profit चल रहा था और बाद में अगर loss में दिखता है आपको ये तो आप बोल सकते हो कि profit मिल रहा था तो निकल जाना चाहेता ऐसे नहीं रहता है दोस्तों मैं system वगरा जो है अपना follow करता हूँ so देखते है continue moment कर रहा है ये नीचे side के लिए 15000 break होता है तो काफी दिक्कत हो सकती है 15000 इतने दिनों से break नहीं किया था आप देख सकते हो अभी continue fall कर रहा है bank nifty को अगर देखो तो ये भी continue fall कर रहा है almost अपने जो level discuss किया है वहाँ से almost 1500 point ये गिरा है अभी जो है अपना 23000 के रहा हूँ profit चल रहा है बने रहे हैं आपको update करता हो जो भी result है काफी अच्छा smooth fall कर रहा है अभी friends टाइम हो रहा है 2-7 in the afternoon आप देख सकते हो ये level break होने के बाद क्या continue smooth fall आ रहा है bank nifty के अंदर और nifty के अंदर भी same hard है आप देख सकते हो अपना जो profit है 31000 के around 32000 के around अपना profit चल रहा है सो अभी तक तो हमने book नहीं किया है इसको देखते है कैसे book करते है कहाँ पर बूक करते है तो अभी 15000 दोस्तो काफी दिनों से break नहीं हुआता तो अभी थोड़ी देर भी sustain करता है तो काफी panic selling आ सकती है वो मेरा expectation है देखते है continue करता है नहीं करता है काफी अच्छा smooth fall कर रहा है दोस्तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमने short किया है और आप देख सकते हो almost 70 point down है वहाँ से so bank nifty भी काफी smooth fall कर रहा है almost अगर देखोगे 270 points almost down है 38000 के around अपना profit चल रहा है wait करते है दोस्तो अगर book करने का मन करता है मेरा कुछ reversal दिखता है तो मैं early book कर दूँगा 40,000 भी cross कर दिया wait करें में दोस्तो patiently देखते है अपडेट करता हूँ मैं आप friends यह काफी अच्छा fall कर रहा है यहाँ पर reversal candle मते हुए दिख रही है तो emotions काफी आते है कुछ लोगों को तो यहाँ पर रूप नहीं पाते है तो देखते हैं अभी major trend दोस्तो यह change कर रहा है तो अगर करता है continuous तो fall काफी आ सकता है आपको trend कंटीनियो अगर पकड़ना है तो काफी अच्छे से ride करना पड़ता है देखते हैं दोस्तो थोड़ा बहुत अगर देखो इतना market अगर गिरता है 300 point तो यह थोड़ा बहुत retracement आता है इसके वाज़े से जो आपका profit and loss से थोड़ा बहुत जाधा fluctuate होता है लोट्स वगर जाधा रहते तो इसको देखना नहीं पड़ता है जाधा चार्ट के उपर देखो उसके उपर अगर आपको reversal दिख रहा है कुछ exit करने का criteria आप decide कर सकते हो अभी अगर इसको half hourly के उपर देखोगे तो यह जो support है इसका main यहाँ पर देखना पड़ेगा यह कैसे react करता है 35500 तक अगर आता है तो यहाँ पर book करने का try करेंगे हम और अगर 200 point मिलता है तो अच्छी बात है नहीं तो देखते है जो मिल रहा है उसके अंदर निकल जाएंगे so let's see update करता हूँ मैं आपको अभी तो देखो यह जो up side जा रहा था वाप side selling pressure इसके उपर दिख रहे है nifty भी देख सकते हो आप अपना profit जो है almost 55,000 के nearby आ चुका है so let's see मैं update करता हूँ आपको friends अभी bank nifty nifty देखोगे तो continue fall तो कर रहे थे यहाँ पर थोड़ा बहुत retracement आया है आप देखोगे तो day low से 650 का low था अभी इसने high लगा है मतलब day so point का almost इसने high लगा है 200 day so point का nifty भी देखोगे तो recover कर रहे है अभी देख सकते हो आप 45,000 के रहा हूं profit चल रहा है Friday आज तो reverse अगर आता है तो काफी quick आ सकता है so मैं decide कर रहा हूं कि book कर लेते हैं कर लेते हैं दोस्तो finally मैंने book कर दिया है so friends finally हमने जो है यहाँ पर book कर दिया है आप देख सकते हो just exit किया है 43,900 के रहा हूं profit किया है almost 44,000 के nearby यहाँ पर दोस्तो problem क्या हो रही है आप देख सकते हो green candle बनी यहाँ एक red candle बनी बाद मैं वापस यह try कर रहा है short covering दोस्तो अगर आती है तो काफी जल्दी आ सकती है काफी quick आती है अभी अगर आप देखो वे तो stop loss भी देखो यहाँ पर काफी बड़ा बन रहा है ठीक है यहाँ पर यह लेवल के around stop loss टखना पड़ेगा that means हम पूरा profit मिस कर सकते है time भी काफी कम बचा है almost half पेंड नहीं गया भी so इसके वज़े से मैंने जल्दी book कर दिया है अभी Friday की दिन पर अगर profit होता है तो अच्छा लगता है weekend अपना profit के साथ होता है तो क्योंकि दोस्तो stop loss यहाँ पर देखो काफी wide हो रहा है almost 70 points का nifty के अंदर और bank nifty के अंदर भी काफी huge हो रहा है ठीक है अभी आप देख भी सकते हो यह continuously reverse कर रहा है यहाँ पर अगर bank nifty को देखोगे आप तो एक support level है clearly आपको यहाँ पर दिखेगा यह जो है इसका deadly support बन सकता है 35,500 के nearby और यहाँ पर यह जो level से आप देख सकते हो 35,600 का ठीक है तो यहाँ से एक bounce आ सकता है उसके अंदर अपना profit जा सकता है तो इसलिए हमने जादा है हाँ पर वेट नहीं किया और बुक कर दिया और दोस्तों इसके बाद अगर यह नीचे भी गिरता है तो अपने को कोई regret भी होना नहीं चाहिए काफी लोगों को प्रॉब्लम होती है कि हाँ निकल गए वापस से नीचे आया तो यहाँ इमोशन्स वगरा काफी आते है काफी लोगों को तो प्रॉब्लम रहता है तो वो चीज यहाँ पर होनी नहीं चाहिए एक बार अगर आप प्रॉफिट और लॉस जो भी है बुक करते तो बाद में चार्ट नहीं देखने चाहिए यहाँ पर हमने कुछ ट्रेड नहीं किया ह होता है तो दोस्तो आज मैंने पूरा ट्राइ किया यह ओप्शन्स के वीडियो बनाना इतने इजी नहीं रहते दिन बर इसका ट्रेड चलता है आज मुझे टाइम मिला था चुटी थी इसलिए मैंने ट्राइ कि वीडियो वगरा शूट करे और सब जो है मैं जैसे ट्रेड लेता हो कैसे मैनेज करता हो सब बता हो लॉजिक वगरा मैंने स्टैडल वगरा कैसे मैनेज करना है कब डिरेक्शनल जाना है सभी आपको अपडेट किया है आज कैसे आपको अगर प्रॉफिट दिखता है तब भी कूल रहना चाहिए लॉस भी दिखता है तो कूल रहना चा तो यह होता है दोस्तो फ्राइडे के दिन पर अल्मोस्ट टू थर्टी के बाद अगर आपको ट्रेड यह करना है तो प्रॉब्लम आता है तो इसलिए मैंने बुक कर दिया है अभी देखो दोस्तो यह अगर उपर जाये हो तो मुझे खुशी होगे कि मैंने यहाँ पर बुक क पसंद आती है तो लाइक जरूर कीजेगा नेओ चानल पर तो सस्क्राइब करो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई